वैसे तो अभी तक हज़ारों बार खा लिया होगा, लेकिन इस तरह के लिपटे मसाले चिकन की रेसिपी ना आपने कहीं देखी होगी, ना ही सुनी होगी और खाई तो बिल्कुल भी नहीं होगी। तो एक बार इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो मैं आज की रेसिपी एकदम शुरू करने जा रही हूँ। तो यहाँ पे पतीले में मैंने सबसे पहले लिया है एक से डेढ़ कटोरी सरसों का तेल, एक चम्मच ज़ीरा, चार पाँच छोटी इलायची, आठ से दस जो है प्याज़ों को स्लाइस करके इसमें डाल दिया है और इसको मुझे ब्राउन करने तक भूनना है। तो ब्राउन करने तक जो है मैंने देखिए भून लिया है। यहाँ पे मैंने सारे सूखे जो पिसे हुए मसाले होते हैं, हल्दी, धनिया, मिर्चा और नमक, गरम मसाला, मीट मसाला, इन सबको मिला के ये जो है एक किलो चिकन के हिसाब से मैंने सब का पेस्ट बना के उसमें ऐड कर दिया है। और जो है यहाँ पे जो है जो हमारा प्याज जो भुन गया था उसमें ऐड कर दिया है। तो ये देखिए, और यहाँ पे कम से कम सात से आठ मिनट हमें इसको अच्छे से भूनना है। और जो है यहाँ पे जो है तेल छूटने तक भून लेना है। यहाँ पे यहाँ पे मैंने मिक्सिंग मिक्सिंग जार में लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, लाल मिर्च, थोड़ा सा सरसों के दाने और कुटा हुआ जो है धनिया भुना हुआ आधा चम्मच आधा चम्मच कुटी हुई भुनी हुई सौंफ, उसको भी डाल के स्मूथ सा, थिक सा पेस्ट बना लिया था, जिसको हम पूरा का पूरा इसमें डाल देंगे। लिपटा मसाला चिकन की यही खासियत है, यही मसाला इसको जो है ख़ास बनाता है। तो यहाँ पे हमें अच्छे से इसको भूनना है और इसको तब तक भूनना है जब तक ऑयल साइड से रिलीज़ ना हो जाए। तो ये देखिए यहाँ पे कितना बढ़िया अभी कलर आ गया है भुनने के बाद, ये क्या लाजवाब लगने वाला है। एक एक स्टेप को ध्यान से देखिएगा। अगर इसी तरह का चिकन आप अपने घर में भी बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे ये देखिए अच्छे से जो है मैंने चिकन को वॉश कर लिया है और जो है इसमें ऐड कर लिया है। ये देखिए इस तरह से हमें इसमें ऐड कर देना है। सारे चिकन को अच्छे से वॉश पहले कर लेना है और अच्छे से मिक्स करना है, प्रॉपरली मिक्स करना है अच्छे से। जो है हमारे चिकन के एक एक जो पीस है, बोटी है, उसके अंदर मसाला सारा लग जाना चाहिए, उसके अंदर मिल जाना चाहिए। इस तरह से मिक्स करना है बहुत अच्छे से। और ये देखिए जब भी चिकन को मिक्स करें तो बहुत ही केयरफुली, बहुत ही प्यार से करें, क्योंकि थोड़ा सा सॉफ्ट होता है। हालांकि ये अभी तो कच्चा है, टूटने का कोई डर नहीं है, लेकिन जितने प्यार से चीज़ों को हैंडल करेंगे वो उतना ही अच्छा रिज़ल्ट देंगी। तो यहाँ पे जो है चिकन को हमें ढक देना है तकरीबन लो टू मीडियम फ्लेम पे लगभग 20 से 25 मिनट के लिए। बीच में एक आध बार आप चेक कर सकते हैं, बस ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अभी चिकन अपना पानी छोड़ेगा, खूब सारा पानी छोड़ेगा और अपने ही पानी में वो पक जाएगा, अलग से पानी डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे हमें अच्छे से जो है कवर कर देना है, कहीं से भी सांस ना रहे। चाहे तो ऊपर थोड़ा सा वज़न रख दीजिए, एक तरह से आप कह सकते हैं दम दे दिए।
उसके बाद कवर हटा के चिकन को चेक कर लेना है बीच में एक बार। तो यहाँ पे जो है 25 मिनट पूरे मैंने रखे, मैंने बीच में खोला नहीं। और ये देखिए कितना ही बढ़िया अभी मसाला लग रहा है, ऑयल साइड से दिख भी रहा है, छूट भी रहा है। और जो है प्रॉपरली एक बार मिक्स करके हम चेक कर लेंगे चिकन के पीसेस के हाल क्या है। देखने में और मैंने टच करके भी देखा था, ये 90 परसेंट गल चुका था। तो इसके बाद में अच्छे से मिक्स कर देने के बाद में इसको मैंने अगेन जो है लगभग पाँच से छः मिनट के लिए कवर किया था। और उसके बाद में कवर करने के बाद में मैंने इसको हटाया है। हटाने के बाद ये देखिए इसका कलर और इसका टेक्सचर, इसकी ग्रेवी, थिक थिक ग्रेवी ऊपर आता हुआ रोगन जो इसको इस एकदम स्पेशल चिकन बनाता है, इसकी खासियत है। और जो सरसों के दाने डाले हैं उससे एकदम जो फ़िश करी हम लोग खाते हैं उसका टेस्ट आ रहा था। इसमें आप लोगों ने गौर किया हो, मैंने नींबू और टमाटर, दही कुछ भी टैंगी फ्लेवर के लिए नहीं डाला है। इसमें टैंगी फ्लेवर नहीं जाता है, लेकिन आपको पसंद हो थोड़ा बहुत आप डाल सकते हैं, लेकिन नहीं डालेंगे ना, कुछ तो डिफरेंट होना चाहिए ना, मतलब अगर आप डिफरेंट बना रहे हैं, वरना एक जैसे करी हो जाएगी। तो जो मस्टर्ड सीड्स डाले उनसे इसका टेस्ट एकदम डिफरेंट हो जाएगा। इसमें खट्टेपन की बिल्कुल भी नीड नहीं थी, लेकिन अगर आप पसंद करें तो थोड़ा बहुत अपना नींबू का रस या पकाते हुए एक दो टमाटर डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद में अच्छे से अच्छे से चेक भी कर लिया था मैंने और इसको फिर से मैंने जो है कवर कर दिया था थोड़ी देर के लिए, लगभग दो मिनट के लिए कवर कर दिया था मैंने। और जो है ये देखिए कितना ही बढ़िया हमारा चिकन लग रहा है। फ्लेम मेरी बंद है, मैं बंद कर चुकी हूँ फ्लेम को अपनी। और जो बाद में जो हल्का सा बबल बबल दिख रहा है आपको, ये जो थोड़ा बहुत गर्माहट रहती है बंद करने के बाद भी, तो यहाँ पे मैंने प्लेट कर लिया है अपने chickenlipta masala को खाने के लिए एकदम तैयार है। तो आ जाइए, कौन कौन आ रहा है। अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा।